नमस्कार, आप देख रहे हैं Big Fight Live और आपके साथ मैं विजेंद्र सोलंकी। सबसे पहले कुछ नारों का जिक्र मैं यहां पर कर रहा हूं जिनको आप पूरे प्रोग्राम के दौरान जहन में रखिएगा। ये नारे हैं स्वच्छ भारत अभियान, जल संरक्षण, स्मार्ट सिटी, शहरों का सौंदर्यीकरण। लेकिन आज जिस मुद्दे पर हम बात करने वाले हैं वो इन नारों की धज्जियां उड़ा रहा है और यकीन मानिए पूरे प्रदेश पर विपदा आने वाली है। एक ऐसी विपदा जिसको आप राहत समझ रहे हैं, लेकिन यह राहत कैसी विपदा बनने वाली है। आज बात इसी मुद्दे पर कि मानसून आएगा और पोल खोल कर जाएगा। आज हमने प्रोग्राम को नाम दिया है मानसून आएगा पोल खोल कर जाएगा। ये कहें कि पोल खोल चुका है, व्यवस्थाओं की धज्जियां उड़ चुकी हैं, निगम की हकीकत बेपर्दा हो रही है और यह हाल कमोबेश हर जगह का है। जरा देखिए मानसून आने पर कैसे आपका शहर डूबा डूबा, बदबूदार और गंदगी से भरा नजर आ सकता है। ये रिपोर्ट देखिए। मानसून दस्तक देने वाला है, लेकिन इस दस्तक से पहले ही प्रदेश में परेशानी की निशानी दिखने लगी है। शहर दर शहर लापरवाही का कहर इस कदर दिखाई दे रहा है कि मानो लगता है कि नालों की सफाई और शहर की सफाई के लिए निगम बने ही नहीं। निगम को यह परवाह ही नहीं कि शहरों को बरसात के दौरान गंदगी से बचाना है और नालों की सफाई करनी है। आपको कुछ बड़े शहरों की जानकारी देते हैं, जरा देखिए यहां निगम अभी तक कैसे सोया हुआ है। भरतपुर शहर में कुल 66 नाले हैं, भरतपुर ग्रामीण में कुल 51 नाले हैं, धौलपुर जिले में 36 नाले, करौली में 10 नाले हैं, सवाई माधोपुर जिले में 11 नाले हैं। किसी भी जिले में सफाई शुरू नहीं हुई। उदयपुर में कुल 2 दर्जन से ज्यादा नाले हैं। आज गुलाबबाग से नाले की सफाई शुरू की गई। कोटा जिले में 100 के लगभग छोटे और बड़े नाले हैं। सफाई के लिए टेंडर हो रहे हैं, प्रक्रिया जारी है। अभी तक नालों की सफाई का काम शुरू नहीं हुआ। जयपुर में एक भी नाले की सफाई पूरी नहीं। अगले 14 दिनों में कैसे होंगे 929 नाले साफ? 782 नालों में काम शुरू ही नहीं हुआ। 10 दिन में कैसे होंगे सभी नाले साफ? सरकार ने 20 जून तक दिए सफाई के निर्देश। 147 नालों में चल रहा अभी सफाई का काम। इस जानकारी के बाद आपको अंदाजा लग गया होगा कि मानसून न सिर्फ निगम की पोल खोल कर जाएगा, बल्कि शहरों की सूरत को भी बदरंग करके जाएगा। नाले एक बार फिर से उफान पर होंगे। नालों की गंदगी सड़कों के जरिए घरों के सामने तक पहुंचेगी। बदबू शहर की हवा को बर्बाद कर देगी और फिर मौसमी बीमारियां जिंदगी पर भारी पड़ेगी। लेकिन निगमों को इससे क्या, हर साल की तरह इस बार भी निगम सोए हैं और जनता को अपनी जिम्मेदारी खुद संभालनी है। Bureau report, first India news.
तो रिपोर्ट हमने आपको दिखाई और इस रिपोर्ट को दिखाने का मकसद यह था कि अकेला जयपुर ऐसा नहीं है जहां पर निगम सोया हुआ है, बल्कि इसके अलावा भी 5 निगम ऐसे हैं जो सोए हुए हैं और इसके अलावा ना जाने कितनी पार्षद परिषद होंगी, कितने निकाय होंगी जहां पर अभी भी नालों की सफाई का काम शुरू नहीं किया होगा। मेरे साथ दो मेहमान हैं, ज्योति खंडेलवाल जी मेरे साथ हैं, पूर्व मेयर हैं और कांग्रेस के नेता हैं। साथ में पूर्व मेयर और बीजेपी नेता पंकज मीणा जी मेरे साथ। पंकज जी, आपके साथ मैं इस चर्चा को शुरू करना चाहूंगा। सर, अफसोस होता है कि जिस जिम्मेदारी को दिया गया बीजेपी को, कड़ी से कड़ी पूरी जोड़ दी गई, उसके बाद भी वो पूरा नहीं कर पा रहे।
नहीं देखिए, पूरा किया हुआ है। और अभी तक जितने नाले हैं, नालों में दो चीज़ें बड़ी साफ साफ थी। आप यदि अजमेर को देखेंगे तो अजमेर के अंदर जो है खुद के साधनों से जो है नालों की सफाई कर दी गई है।
जी पंकज भाई, ये समस्या है क्या है?
लेकिन जितनी चीज़ें हैं, क्योंकि अभी तक क्या था, नहीं नहीं देखिए, नहीं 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 समस्या नहीं है, नहीं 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 छह निगम मैं बता रहा हूँ, नहीं नहीं छः नहीं देखिए, मैं आपको फिर बता रहा हूँ आपको कि दो तीन चीज़ें हैं।
जब हम किसी मुद्दे पर बात करना चाहते हैं आप उपलब्धियों की तरफ बढ़ जाते हैं, बाकी 6 निगम दिखाई नहीं दे रहे। अजमेर के अलावा आपको जयपुर दिखाई नहीं दे रहा, कोटा दिखाई नहीं दे रहा, उदयपुर दिखाई नहीं दे रहा। जी
देखिए, अब जहाँ पर सबसे ज़्यादा निगम जहाँ पर सीवरेज लाइन से जुड़े हुए हैं, वहाँ सीवरेज के जो है सफाई क्लीन हो चुकी है। सीवरेज आज भी नहीं है कहीं कोई सीवरेज की प्रॉब्लम हो कि सीवरेज में जो है,
पंकज भाई, जयपुर का एक नाला बताइए जो साफ हो चुका है, एक बताइए, छोड़ दीजिए,
नहीं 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 सीवरेज की बात कर रहा हूँ मैं सीवरेज की बता रहा हूँ, मैं सीवरेज की बता रहा हूँ आपको।
हाँ,
249 के करीब है सर,
नहीं नहीं नहीं
सीवरेज।
एक बताइए।
मैं आपको सीवरेज की बता रहा हूँ। सीवरेज जो है लगभग लगभग क्लीन है और आपने देखा तो पिछले जो है पूरे टाइम के ऊपर जो है हाई मशीन से ठीक कराई गई।
जी
अभी जो नाले की सफाई थी वो कुछ टाइम पे जो है ठेकेदारों की स्ट्राइक होने के कारण और उनके कारण जो है वो नहीं हो पाई।
सर, कमाल की बात यह है कि स्ट्राइक जब चल रही थी उस वक्त मेयर साहब विदेश घूम रहे थे।
लेकिन आज जो है, नहीं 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 देखिए, विदेश जाना, देखिए नहीं देखिए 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 मेयर
जयपुर को स्मार्ट सिटी बनाना है और वो खुद विदेश घूम रहे हैं। ज्योति खंडेलवाल जी, मैम, ऐसा क्यों होता है कि हर साल इसी तरीके से जनता की जिंदगी के साथ खेलने की कोशिश की जाती है?
मैं कहना चाहूँगी कि आपने इसमें लिखी थी बात जो आपने अपनी रिपोर्ट में दिखाई और उसमें कहा डूबा डूबा बदबूदार और साफ सफाई से विहीन जो दिखाई देगा।
जी जी
मैं इसमें एक बात और जोड़ना चाहूँगी, जानलेवा भी, क्योंकि हम हर बार देखते हैं कि नालों की सफाई ना होने की वजह से, नाले खुले होने की वजह से जब बरसात आती है और वो बरसाती नाला जब बहता है तो जानलेवा तक साबित हुआ है। कई बार बच्चे उसमें डूब करके अब मौत के, अकाल मौत के ग्रास भी बने हैं।
जी।
तो ऐसी स्थितियों में सिर्फ केवल हम सफाई को ही नहीं, हम किसी की जान को भी बहुत बड़ा नुकसान पहुंचाने का काम अपनी इस लापरवाही से करें।
लेकिन ज्योति जी, आप भी तो मेयर रह चुके हैं, मैं आपसे जानना चाहता हूं, प्रॉपर एक गाइडलाइंस है, इस वक्त टेंडर होना है, इस वक्त नालों की सफाई होनी है, इस वक्त तक क्लीन कर देना है, फिर क्यों नहीं होता?
मैं आपको बिल्कुल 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 हमें पता है यहाँ पर कि हमारे पास मानसून जून में आने वाला है, हमें नालों की सफाई का काम मई तक कंप्लीट कर लेना चाहिए। मई में कंप्लीट करने के लिए 3 से 4 महीने का जो समय लगता है, यानी कि फरवरी के आसपास जो है नालों के टेंडरों का काम हो जाना चाहिए।
जी
मैं कहूँगी इस मामले में कि आप मेरे टेन्योर का कोई भी एक उठा करके देख लीजिए, पाँचों सालों में फरवरी और मार्च के बीच में, यहाँ तक कि जब हमें पता था कि लोकसभा की आचार संहिता लगने के बाद हम टेंडर नहीं कर पाएंगे, इसलिए हमने उस आचार संहिता के पहले टेंडर किए थे।
जी।
मैं ये बात अभी कह रहे थे कि एक नगर निगम में सफाई के,
लेकिन आपको लगता है कि मेयर बदलने से कुछ नहीं होता?
मैं ये बात आपको कहना,
क्योंकि सफाई ठेकेदार जो है वो हड़ताल पर थे, मेयर साहब विदेश दौरे पर थे, वो लौटे तो मेयर साहब चले गए।
मैं विजेंद्र जी यही बात कहना, मैं यही बात कहना चाहती हूँ कि स्वच्छ भारत की जो बात करते हैं, और जब भी हमने स्वच्छ भारत की बात की है, एक मिनट में अपनी बात करें,
जी ठीक है मैम, मैं आपको यहां पर रोक रहा हूं। चंद्र सिंह कोठारी जी हमारे साथ हैं, उदयपुर के मेयर हैं। चंद्र सिंह जी स्वागत है सर आपका। सर सुन पा रहे हैं? चंद्र सिंह कोठारी जी क्या आप मुझे सुन पा रहे हैं सर? ठीक है, वापस फोन यहां पर लगाएंगे और कोशिश करेंगे उस बार वो फोन को उठाएं। ज्योति खंडेलवाल जी, इसमें कोई अतिशयोक्ति नहीं है कि कोई भी मेयर बात करने से इनकार यहां पर कर दे, क्योंकि जिस तरीके से काम उसने जमीन पर किया नहीं है, बोलने को कुछ बचता नहीं है।
मैं एक मिनट में अपनी बात, मैं बिल्कुल आपकी बात से यही इसी बात से आगे बढ़ाना चाहूंगी, क्योंकि जब भी सफाई की बात आती है और कहीं भी फेलियरनेस निगम का गिनाया जाता है तो तुरंत जनता पे जिम्मेदारी डाल दी जाती है कि जनता को भी सफाई में सहयोग करना चाहिए तभी साफ हो सकता है।
जी
लेकिन मुझे लगता है नाले साफ करना तो केवल निगम प्रशासन की जिम्मेदारी है, उसमें तो आप ये भी नहीं कह सकते हो कि जनता हमें सहयोग नहीं कर रही है, जनता को हमको सहयोग करना चाहिए, सब मिलकर के जब साफ करेंगे तो साफ होगा।
जी
मुझे लगता है तो केवल और केवल प्रशासन की जिम्मेदारी थी। और स्ट्राइक की जहां तक बात की जा रही है, मैं ये कहना चाहूंगी कि इससे ज्यादा फेलियर नगर निगम क्या हो सकता है, जहां पे 10 से ज्यादा बार ठेकेदार स्ट्राइक कर चुके हैं, करीब 21 बार यहाँ पर सफाई कर्मचारी स्ट्राइक कर चुके हैं। जयपुर शहर की ये स्थिति है।
जी।
तो आपने स्ट्राइक को तो आपने बिल्कुल ऐसा बना दिया है कि आप या तो सुनवाई नहीं कर रहे हैं बिल्कुल, या ठेकेदारों की मनमर्जी चलने दे रहे हैं, कि दोनों स्थितियों में ठेकेदार स्ट्राइक करते हैं, आप उनकी बात मान जाते हैं यहाँ पे।
और फर्क किसको पड़ रहा है? कोई विदेश घूम रहा है, कोई देश घूम रहा है, फर्क किसको पड़ रहा है?
और मैं बिल्कुल इस बात को
ठीक है मैम, एक बार फिर से मैं आपको रोक रहा हूं। चंद्र सिंह कोठारी जी एक बार फिर से हमारे साथ जुड़े हैं। सर आप मुझे सुन पा रहे हैं? जी सर आवाज आ रही है?
हाँ हाँ, आवाज आ रही है।
सर जरा बताइए कितने नालों की सफाई हो चुकी है उदयपुर में?
कितने
नालों की सफाई अभी तक की जा चुकी है उदयपुर में?
नालों की?
जी
ये तो रेगुलर प्रोसेस है हमारा। वैसे ही जो मेन बड़ी मदार नहर है उसके लिए हमने 15-20 दिन पहले अंदर बोबकेट उतार के संधान करके पूरी सफाई की, जो वहां से बन गया था सागर में।
जी जी सर, लेकिन रिपोर्ट तो वहां पर, रिपोर्ट तो यह बता रही है कि 2 दर्जन से ज्यादा नालों में से अभी से किसी की सफाई नहीं हुई और आज गुलाब बाग से नाले की सफाई का काम शुरू किया गया है।
हेलो,
यह झूठ है?
क्या नेटवर्क नहीं आता क्या? हेलो
जी सर आवाज आ रही है?
हेलो हेलो।
सर मेरा सवाल यह है कि 2 दर्जन से ज्यादा उदयपुर में नाले हैं और आज गुलाब बाग से नालों की सफाई शुरू की गई, क्या यह झूठ है? ठीक है पंकज भाई, आपको तो अंदाजा लग रहा होगा कि किस तरीके से सवालों का जवाब यहां पर नहीं दिया जा रहा है, आप ही जरा जवाब दीजिए।
मैं बताता हूँ, देखिए जयपुर की भी बात की थी ज्योति जी ने, मैं आपको छोटी सी चीज बताता हूँ।
जी।
क्या बेसिकली जनता का पैसा जो है आप जो है सफाई के नाम पर जो है खर्च करते रहेंगे या नहीं करते रहेंगे? ज्योति जी के टाइम पर जो है पिछली सरकार ने, मैं आ रहा हूँ सर, वहीं आ रहा हूँ, मैं वहीं आ रहा हूँ सर।
अरे पंकज भाई, ज्योति जी के टाइम को छोड़ दीजिए, मैं आपको एक आंकड़ा दे रहा हूं, मुझे बताइए अगर मैं गलत हूं तो।
सर ये रेगुलर प्रोसेस, देखिए विजेंद्र भाई, विजेंद्र भाई, विजेंद्र भाई, विजेंद्र भाई,
पंकज भाई छोड़िए, मुझे बताइए, मुझे ये बताइए कि
जितना ज्योति जी को गए 4 साल हो चुके हैं,
विजेंद्र भाई,
449 नालों में से कितने नाले साफ हैं, मुझे
4 साल हो चुके हैं, अपनी बात करना
विजेंद्र भाई, विजेंद्र
ये बताइए।
शुरू करिए, अपनी बात करनी शुरू करिए।
भाई, 125 करोड़ रुपए से 2005 से लेकर के 2008 तक आपने नालों की सफाई, गंदी गलियों की सफाई के लिए टेंडर किए थे कि नहीं किए थे?
जी मैं आपसे ये पूछ रहा हूं, 949 में से कितने नाले
मैं कह रहा हूं सुनिए ना, सर,
2005 से
साफ हैं
सुनिए ना सर, विजेंद्र भाई सुनिए
2008 की सफाई की
सर, ये बताइए।
तो सही आप, विजेंद्र भाई सुन तो सही है, सुनिए तो सही आप, सुनिए
बात आप आज कर रहे हैं, में हो रहा है हमें तो
ठीक है,
मैं क्या कह रहा हूं, आप मेरी
आप आज
ठीक है, ज्योति जी रुकिए जरा।
बात तो सुनिए।
सफाई नहीं कर पा रहे।
125 करोड़ रुपया सर, एक मिनट सर, मैं देख रहा हूं सर रिपोर्ट सर, विजेंद्र भाई या तो सुनने दीजिए, या तो सुनिए विजेंद्र भाई, या तो सुनिए विजेंद्र भाई, या तो सुनिए आप, मैं कह रहा हूं जवाब दे रहा हूं ना, मैं कह रहा हूं 125 करोड़ रुपया कम होता है क्या सर?
पंकज भाई एक आंकड़ा मैं फिर दे रहा हूं, अगर रिपोर्ट आपने नहीं देखी, अगर रिपोर्ट आपने नहीं देखी, एक बार फिर आंकड़ा दे रहा हूं, 949, 949। सर जवाब तो देंगे, जवाब देंगे ना? तो मुझे ये बताइए 949 में से एक नाला जो साफ हो चुका है।
मैं क्या कह रहा हूं आपको, 125 करोड़ रुपए का जब टेंडर किया था 2005 में, तब ये टेंडर किया गया था कि 15 साल तक कंपनी जो है वो जो है उसको जो है साफ करेगी।
जी
वो कब तक था 15 साल? 2005 में कब तक होते हैं?
जी 2020
2020 तक होते हैं, है ना? आज क्या चल रहा है? 18।
जी।
सरकार 2008 के अंदर तक जो है नालों की सफाइयां हुई और काम पूर्व में 2009 के अंदर जो है, सुनिए ना सर, सुनिए ना सर, सुनिए ना मुझे, मैं कह रहा हूं सर आपको, आपने जो है टेंडर कर दिए, सब कुछ कर दिए हैं, कंपनी पैसा लेके चले गई है और सफाई नहीं करके आई है, और उसके बाद जिम्मेदारी किसकी
अरे सर मुझे 2018 का बताइए। जी
पंकज जोशी
सर
थी?
जी, पंकज
मुझे,
मैं कह रहा हूं उसके अंदर जो है जांच करा ले आज, जांच करा ले आज, है ना।
जोशी जी, कहां शिकायत दर्ज करवाई आपने इस बात की?
इन्होंने जो है आते ही
क्यों नहीं जांच करवाई आपने 5 सालों में?
अरे जांच कौन कराएगा सर,
2009 के अंदर सर,
मेरा कार्यकाल
कमाल कर रहे हैं सर।
2009 में आते ही, 2009 में आते ही इन्होंने
5 साल का निकल चुका है, क्यों नहीं जांच करवाई
पंकज
शिकायत करी।
आपने?
जोशी जी
सर
कहां थे आप
सर
सुनिए ना, सुनिए ना
तब?
बेबुनियादी
सर, सर बेबुनियादी कैसी
सो रहे थे, सो रहे थे
ना कीजिए सर।
बात है ये सर,
आप तब?
सर
बेबुनियाद
आपने मेरे समय में
मैं
कैसी बात है
अगर गलत टेंडर हुआ तो क्यों नहीं जांच करवाई आपने?
बता रहा हूं सर, सुनिए जरा, ज्योति जी रुकिए जरा प्लीज, ज्योति जी रुकिए
बिल्कुल
सर?
जरा,
आपने जांच
शिकायत करते हैं
ज्योति जी रुकिए जरा,
कराई ना मैडम, आपने जांच कराई, आपकी
आप, करवाइए ना आप करें।
पंकज जोशी जी,
मिनिस्ट्री ने जांच कराई, कैसी बातें कर रही है और आपका केस चल
हाँ,
पंकज जोशी जी,
रहा है।
फिर क्या हुआ जांच
पंकज जोशी जी
नहीं, आप उन बातों को हटा करके
होने के बाद?
सर रुकिए जरा, ज्योति जी
आप दूसरी तरफ लेके
जांच होने के बाद
रुकिए जरा।
जाना चाहते हैं
क्या हुआ बताइए आप?
सर 2014 में
एसीबी में अगर आपने शिकायत
जी।
जयपुर के अंदर किसका नगर निगम बना?
करते
सर 2000 मैं ये कह रहा हूं, पहले पहली बात सुन तो जी ना सर, हमारा बनाना तो, लेकिन सर मैं क्या कह रहा हूं, जिस कंपनी को, सर मैं क्या कह रहा हूं आपको, सर मैं क्या कह रहा हूं आपको,
सर 2014 में जयपुर में किसका नगर निगम बना? अभी क्या चल रहा है? क्या 4 साल आपने इसकी जांच कराई सर? क्या 4 साल आपने इसकी जांच कराई? मेरे दर्शकों को सिर्फ इस बात का जवाब दीजिए, 2018 में
सर आप 5 दिन भूखे रख करके 10वें दिन खाना देंगे क्या?
949 में से कितने नाले साफ हैं?
विजेंद्र भाई 5 दिन बीमार आदमी को छठे दिन दवाई देंगे क्या? मैं तो ये पूछना चाह रहा हूं आपसे, 5 दिन का बीमार आदमी छठे दिन दवाई देने को आएगा क्या?
तो मान लिया जाए कि मरने के लिए छोड़ दिया, ये मान
नहीं,
नहीं, छठे दिन नहीं,
ले सर,
मतलब ये
हमने नहीं छोड़ा ना, हमने
मरने के लिए छोड़ दिया
मान ले कि सफाई की जरूरत नहीं है, सफाई नहीं है मान ले, तो
किया ना, हमने किया ना, हमने आज जो है, आज
पंकज भाई, मरने के लिए छोड़ दिया।
क्यों पैसा दिए गए?
1600
क्या
ठीक है,
करोड़ रुपए का,
ठेकेदारों को
ठीक है,
विजेंद्र भाई
जबरदस्ती पैसा देने के लिए टेंडर
ठीक है,
1600 करोड़ रुपए का
किए गए?
बहस को मैं खत्म
अगर
अमानी शाह नाला,
करता हूं।
जरूरत ही नहीं है
पंकज भाई, पंकज भाई, पंकज भाई, मुझे ये बताइए सर, मुझे ये बताइए, या तो फर्स्ट इंडिया के जरिए जयपुर और प्रदेश की जनता को यह कहिए कि कहीं पर भी नालों की सफाई की जरूरत नहीं मानसून से पहले, यह कहिए सर।
1600 करोड़ रुपए का अमानी शाह नाला जिसके अंदर मौतें हुआ करती थी, जिसमें कब्जे हुए करते थे, कौन सी सरकार कर रही है सर? ये कौन सी सरकार कर रही है सर? सर मैं क्या कह रहा हूं आपको विजेंद्र भाई, 1600 करोड़ रुपए में पहली बार बड़ा नाला साफ हो रहा है कि नहीं हो रहा?
अरे सर मैं आपसे बहुत सीधा सवाल कर रहा हूं सर, छोड़ दीजिए, मुझे बताइए, मेरे जरिए, मेरे चैनल के जरिए प्रदेश की जनता और जयपुर की जनता को कहिए कि किसी नाले की सफाई की जरूरत नहीं, कहिए
विजेंद्र भाई मैं कह रहा हूं कि जयपुर की पॉपुलेशन कितनी है?
सर। मैं आपको क्या कह रहा हूं सर, कमाल कर रहे हैं सर,
नहीं कितनी है, नहीं कितनी है और कितना पानी
<laughs>
मैं आपसे बहुत बेसिक सवाल पूछ रहा हूं, ये जिम्मेदारी किसकी है सर, जिम्मेदारी किसकी है
जाता है? नहीं आप कह रहा हूं बड़े नाले में जो है आज सर सफाई हो रही है ना सर, सफाई हुई कि नहीं हुई?
नहीं हुई ना,
आज जो है मैं कह रहा हूं
सर?
नहीं हुई,
आपको, अमानी शाह नाले की सफाई हुई कि नहीं हुई?
मैं वही सवाल तो आपसे कर रहा हूं, आप जवाब दीजिए ना।
एक भी नालों की
आप
अमानी शाह नाले की,
सफाई नहीं हुई।
मुझे ये कहिए सर, कमाल कर रहे हैं सर।
अमानी शाह नाले का सौंदर्यीकरण सफाई हुई कि नहीं हुई?
पंकज भाई नहीं, पंकज भाई नहीं, मैं आपसे बहुत सीधा, अच्छा ठीक है, मैं सवाल बदल रहा हूं सर, मैं सवाल बदल रहा हूं, ठीक है, मैं सवाल बदल रहा हूं।
अमानी शाह नाले को पूरा दिया कि नहीं दिया गया, ये बताइए मुझे, बताइए सर। अमानी शाह का नाला नहीं है सर, अमानी शाह का नाला नहीं है क्या?
एक छोटा सा ब्रेक के लिए यहां पर रुक रहे हैं।
पहले बता दीजिए।
एक छोटा सा ब्रेक के लिए यहां पर रुक रहे हैं। कमाल देखिए, जब मैं उनसे पूछता हूं पंकज भाई से कि एक नाला बताइए जो साफ हो चुका है, वो जवाब नहीं देते। कांग्रेस के दौर में उतरते हैं। जब मैं उनसे कहता हूं कि आप ये कहिए प्रदेश की जनता को, जयपुर की जनता को कि किसी नाले की सफाई की जरूरत नहीं, तो फिर वो इतिहास गिनाते हैं। आप अपना ख्याल खुद रखिएगा। एक छोटे से ब्रेक के बाद जरूर। ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। आज हम बात करें मानसून आएगा और पोल खोल कर जाएगा। पोल भी ऐसी खोल के जाएगा कि आपकी जिंदगी पर वो भारी पड़ती नजर आ सकती है। इस पर बात करने के लिए मेरे साथ ज्योति खंडेलवाल जी हैं, पूर्व मेयर हैं, पंकज जोशी जी हैं, वो भी पूर्व मेयर हैं। समाधान के लिए दोनों को मैंने यहां बैठाया। ज्योति जी, मुझे ये जानना है वाकई में, भरतपुर हो गया, सवाई माधोपुर हो गया, उदयपुर हो गया, कोटा हो गया, जयपुर हो गया, कहीं पर भी नालों की सफाई नहीं, तो मान लिया जाए कि नालों की सफाई की जरूरत ही नहीं है।
नहीं नहीं, मैं बिल्कुल नहीं मानती विजेंद्र जी। देखिए, कोई भी जगह हो, आज बारिश का अगर टाइम आता है, हम हमारे घरों की भी अगर बात करते हैं तो कहीं पर अगर कोई लीकेज, अगर कहीं पिछली बार हम उसको रीचेक करते हैं, हमारे छत के नालों के आगे अगर कचरा वचरा कुछ फंस गया होता है तो हम उसको ठीक करते हैं।
जी
इसका मतलब ये नहीं कि रेगुलर सफाई नहीं हो रही है। घर की रेगुलर सफाई होने के बावजूद भी हमको बारिश के पहले कुछ तैयारियां ज़रूर करनी पड़ती हैं। वही सेम बात यहाँ पे बड़े नालों के साथ है। अगर बड़े नाले आपको ज़रूरी है कि आप बारिश के पहले एक बार बड़े नालों की सफाई को करें, चाहे उसमें से कचरा निकले चाहे ज्यादा निकले, कोई भी, कई बार वो कचरा रुकावट बना हुआ होता है जो नालों को बहने।
जी ठीक है। तो क्या ऐसा है कि मानसून से तुरंत पहले अगर नालों की सफाई होगी तो खर्चा कम होगा, इसलिए इस वजह से उसको पहले नहीं किया जाता?
नहीं नहीं, मैं ये मानती हूँ कि कचरा बिल्कुल एक बार मानसून से जस्ट पहले तो एक बार साफ होने ही होने चाहिए नाले।
जी
जो हम बात करते हैं जो कि मार्च अप्रैल मई, जो ये 3 महीने का जो समय होता है, क्योंकि इतना टाइम लगता है इतने बड़े नाले हैं साफ करने में कि वो पूरे एरिया वाइज जाए। अदरवाइज हम जनरली अगर ये काम लेट होता है तो स्थितियां ऐसी भी आती देखी गई हैं कि वो नाले का कचरा निकाला हुआ होता है, बारिश आती है, वो कचरा वापस नाले में बह जाता है, ठेकेदार अपना पेमेंट उठा करके ले जाता है, साफ हुआ है नहीं हुआ उसको चेक करने की गुंजाइश ही नहीं बचती मानसून आने के बाद।
जी,
तो एक तरह से पूरा का पूरा करप्शन जो है वो इसमें, और जवाबदेही, लेकिन जवाबदेही किसी की बने या ना बने, लेकिन मुझे लगता है कि जनता को उस समय उनके घरों के बाहर से निकलना मुश्किल हो जाता है, पानी भर जाता है और कई बार वो बहुत ज्यादा जानलेवा भी साबित होता है।
और जवाबदेही भी किसी की नहीं बचती है। ठीक है जी जी
और जहां तक हम बदबू, मच्छर, मक्खी और फिर उससे होने वाली बीमारियों की बात करें, उसका भी एक बहुत बड़ा कारण है।
ठीक है। पंकज भाई, ये एक नया फॉर्मूला है,
मैं एक बहुत बात
नहीं नहीं
निगम अंत में जाके सफाई करेगा, उसकी भी जिम्मेदारी पूरी, ठेकेदार सफाई करेगा, गंदगी फिर नालों में चली जाएगी, उसकी भी जिम्मेदारी पूरी, और करोड़ों रुपए भी साफ हो जाते हैं।
नहीं विजेंद्र भाई, नहीं नहीं विजेंद्र भाई, देखिए मैं दो चीज़ इसमें कहना चाहूँगा। आपने खुद ने देखा कि पहले जो नाले थे, एक बार जो है बच्चा जो है वो स्टेज सर्किल से बच्चा जो है आ रहा था, वो बच्चा बह गया था।
जी
इसका मतलब ये है कि नाले जो है वो कवर होने चाहिए, सारे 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 टोटल कवर होने चाहिए। उस कवरेज के बाद में मैं आ रहा हूँ सर, मैं 2 मिनट आ रहा हूँ ना उसी चीज़ पे, आदर्श बात नहीं
पंकज भाई, आप आदर्श बातें क्यों करते हैं, जमीनी बातें कीजिए ना। मुझे ये बताइए, या तो ये कह दीजिए कि नालों की सफाई की जरूरत नहीं है, मैं प्रोग्राम खत्म कर
सर। या सर मैं फिर वही आप मेरे नहीं, आप ही मेरे से पूछना चाह रहे हैं कि भाई मैं कह रहा हूं कि नालों की सफाई, मैं कह रहा हूं कि नहीं सर, मैं कह रहा हूं आपको कि आप बेसिकली, मैं कह रहा हूं नहीं, देखिए मैं फिर आपको दो चीज कह रहा हूं आपको कि सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम थी नाले के अंदर, क्योंकि आउटफ्लो की प्रॉब्लम थी, आउटफ्लो के लिए मैं कहा नाला सबसे बड़ा नाला है जिसको कि शहर के अंदर से निकलते हुए बाहर तक निकलता है, जिसको कि साफ करने का ठेका जो है खुद जो है कोई भी कॉन्टेक्ट नहीं करता आज तक, लगातार संख्या।
दूंगा। जी, मैं ये पूछना चाह रहा हूं कि मानसून 20 तारीख के करीब हिट कर जाएगा, क्या वाकई में 9 दिन के अंदर मुमकिन है कि नालों की सफाई हो जाए? जी अच्छा, ये बताइए इन 9 दिन में ठेका दिया जाएगा?
मैं आ
मुझे बड़ा आश्चर्य
ये बताइए
रहा हूं सर,
होता है, आप
इन 9
नहीं, खुद की
नागतलाई
दिन में ठेका दिया
गाड़ियां,
का नाला,
जाएगा, नालों को साफ किया जाएगा?
नहीं,
अशोक नगर का नाला,
मुझे ये
खुद की गाड़ियां साफ कर रही
जहाँ लोग
बताइए पंकज भाई।
हैं, खुद की गाड़ियां साफ कर रही हैं।
रेजिडेंशियल लोग वहां रहते हैं,
जी
और पिछली बार से लेकर के
वो आप
अरे पंकज भाई, पंकज भाई
सर मैं फिर आपको कह रहा हूं
अमानिशा के नाले में लोग नहीं बहते, वो तो नाला है ही बड़ा
घुमाइए नहीं, घुमाइए नहीं, मुझे सीधे सवाल का सीधा जवाब दीजिए।
सर,
क्या इन 9 दिन में नाले सफाई का ठेका दिया जाएगा?
अजमेर के अंदर से
क्या 9 दिन में इन नालों की सफाई का ठेका दिया जाएगा? हाँ या ना?
सर सफाई के ठेके क्लियरली पहले हैं, पहले रेट
हाँ या ना?
फिर भी काम नहीं हुआ, फिर भी काम नहीं हुआ।
कॉन्टेक्ट हैं उनके, रेट कॉन्टेक्ट हैं उनके।
और हम भी ये कहते हैं पैसा आप दे देंगे, पेमेंट कर देंगे।
पंकज भाई रिजाइन दे दीजिए अगर उसके बाद भी नहीं हो रहा है काम तो।
नहीं रिजाइन नहीं, मैं कह रहा हूं, ये तो मैं आपसे कह रहा हूं ना, जनता के पैसे की कह रहा हूं ना कि जो 125 करोड़ का आपने जो टेंडर दिया था उस टेंडर में ये शर्तें थी, उसके बाद आपने जो है पहले सुनिए ना,
जनता के पैसों को क्यों लूट रहे हैं? ठीक है, तो आप ये कह रहे हैं कि पहले टेंडर हो चुका है, तो ये कहिए कि नाले साफ हैं। पंकज भाई ये कहिए
क्यों दिया,
नहीं विजेंद्र
नाले साफ हैं,
क्यों दिया पंकज
भाई
कहिए जरा,
जी, क्यों दिया ठेका?
या तो देखिए, विजेंद्र भाई या तो इसका जो है ना,
हम भी सवाल कर रहे हैं
ये कहिए नाले साफ हैं।
नहीं विजेंद्र भाई या तो है ना ये बात करा लीजिए,
आपसे, क्यों नहीं आपने रोका?
अरे पंकज भाई दर्शकों को कुछ तो कहिए ना, कुछ तो समझ में आए उनको।
नहीं दर्शकों को कह रहा हूं ना मैं, दर्शकों को मैं कह रहा हूं कि 2005 के लिए 15 साल के लिए टेंडर दिए गए थे, जिसमें 125 करोड़ रुपए में, सर आ रहा हूं ना मैं वहीं पे आ रहा हूं ना सर,
सीधा सवाल का जवाब दीजिए। दो में से पंकज भाई इन तीन में से एक ऑप्शन बता दीजिए। पंकज भाई, अरे सर 2018 में चलिए ना, 9 दिन बाद, 9 दिन बाद
पंकज जी, मेरे
मैं वहीं आ रहा हूं ना
मानसून आएगा।
टाइम पे अगर 5 साल अगर इस तरह से
सर, फिर वही बात कर रहे हैं आप, मतलब
पंकज भाई,
गलत नालों के टेंडर
कोई आदमी
अरे पंकज भाई मेरे दर्शकों
दिए गए हैं,
इसका पैसा ले गया हो, उस
को आदर्श कर दीजिए।
मेरा मानना है आपको
आदमी का काम लेके
पंकज भाई,
एसीबी में शिकायत करनी चाहिए थी,
चला गया हो, और मैं कह रहा हूं आज काम
पंकज भाई मेरे
पुलिस में शिकायत
हो रहा है कि नहीं हो रहा।
दर्शकों को, पंकज भाई मेरे दर्शकों को इन दो में से एक जवाब दे दीजिए।
करनी चाहिए थी और रुकवाना चाहिए था।
पहला तो ये नाले साफ हैं, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं।
हाँ, अमानी शाह का नाला जो है आज साफ है, और आज साफ होने
दूसरा ये कि नाले साफ नहीं है, आप घर में बैठे रहिए।
अमानिशा का नाला एक नाला है और वो भी तैयार नहीं है।
के बाद आज जो है क्लियर कट होगा, उसके आउटफ्लो क्लियर है। और मैं कह रहा हूं कि मानसून से
ठीक है सर, मुझे प्रोग्राम को क्लोज करना है। ज्योति जी फाइनल कमेंट, क्या जनता को अपना ख्याल खुद रखना है?
पहले सारे नाले साफ हो जाएंगे और ऐसी कोई घटना नहीं घटेगी।
देखिए, मैं इसमें तो ये कहना चाहूंगी कि जनता के तो बस की बात है नहीं, ना तो उसके पास संसाधन है, उसके पास मशीनरी कि वो अपने आसपास के नालों को खुद साफ करवा ले।
जी,
अब ये एक बहुत बड़ी मुश्किल है जो जनता को फेस करनी ही करनी पड़ेगी, क्योंकि नगर निगम अगर हम बात करें, मैं तो 9 दिन में नाले साफ करने का काम तो कोई भी कितने भी संसाधन लगा के कोई भी ठेकेदार नहीं कर सकता है।
इसे बचा जा सकता है अभी भी? जी
वो तो सिर्फ और सिर्फ खाना पूर्ति होगी, लेकिन इतना जरूर किया जा सकता है कि जो नालों के जो मुंह हैं उन पे जो अवरोध जो आ रहा है, एटलीस्ट कम से कम उनको तो हटा दिया जाए, तो कम से कम नाला जो है, हाँ, कम से कम उसको तो।
जी, कम से कम उनको तो हटाया जाए और उसके नाम पर बंदरबाट तो कम से कम ना की जाए। शुक्रिया ज्योति जी हमारे साथ जुड़ने के लिए। पंकज जोशी जी आपका भी शुक्रिया, लेकिन आप थोड़ा सचेत रहिए क्योंकि इस प्रोग्राम को करने का मकसद हमारा सिर्फ इतना था कि आपको बता पाएं कि मानसून से पहले जो प्री मानसून के हम मजे ले रहे हैं, जब मानसून आएगा तो नाले उफान पर होंगे, उसकी वजह क्या, ये हमने अलग अलग संभाग के जरिए आपको बताने की कोशिश की। Big Fight Live में फिलहाल इतना ही, लेकिन चलते चलते आपको छोड़कर चलते हैं टेढ़ी नजर के साथ। नमस्कार।